नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों, Indian Army की तरफ से और जो है ARO और HQ की तरफ से यहाँ पे ऑफलाइन फॉर्म जो है जारी की गई है। दोस्तों, तीन अलग-अलग जो है वह रिक्रूटमेंट आई है अलग-अलग विभाग में, जो कि ऑफलाइन ही है। तो मैंने जो सोचा कि तीनों का जो है यहाँ पे एक ही वीडियो में, सिंगल वीडियो में सारे डिटेल आपको बता दूँ। वीडियो थोड़ी लॉन्ग होगी लेकिन आप लोग देखिएगा ज़रूर। यहाँ पे ऑफलाइन आप लोग जो अप्लाई करेंगे, कैसे करेंगे स्टेप बाय स्टेप मैं जानकारी दे दूंगा। ऑफलाइन फॉर्म है एक नई जो है ऑल जो है ग्रुप सी पोस्ट है, MTS, Fireman, सफाईकर्मी, धोबी, इसी तरह की जो और भी सारे पोस्ट हैं। टेंथ पास केवल और केवल टेंथ पास कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों बिना समय गवाए सबसे पहले जो है Indian Army की जो है यहाँ पे ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है उसके ऊपर लेके चलते हैं आपको। अब दोस्तों आप सभी देख सकते हैं ये रिक्रूटमेंट नोटिस जो है वह दिया गया है, जो कि आर्मी हेडक्वार्टर की तरफ से जो है यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे आप वैकेंसी के बारे में देख सकते हैं, यहाँ पे जो है New Delhi लिखा हुआ है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे BBR की जो है, यानी कि बार्बर के लिए दो वैकेंसी है, यहाँ पे आप लोग ध्यान रखिए। एक जो अनरिजर्व के लिए है, एक एससी के लिए। अनरिजर्व में कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, जो जनरल के हों, एससी, एसटी, ओबीसी किसी भी कैटेगरी के हैं तो वो जो है अनरिजर्व में अप्लाई कर सकते हैं। एससी के लिए एक पोस्ट है, यानी दो पोस्ट इसमें दिया गया है। एज आपकी अठारह से लेकर पच्चीस वर्ष तक है। अगर आप जो है और एससी की अगर कैंडिडेट है तो आपको जो है यहाँ पे एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगी। अठारह वर्ष से तीस वर्ष तक अगर आप हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अगर दोस्तों बात करें पे लेवल की तो अट्ठारह हज़ार से लेके जो है वो छप्पन हज़ार नौ सौ तक आपकी जो है यहाँ पे सैलरी बनेगी। साथ में बात करें जो एजुकेशन qualification की तो मैट्रिक पास आपका होना आवश्यक है। उसके बाद जो है प्रोफेशनलिटी के बारे में जो यहाँ पे बताया गया है कि बार्बर ट्रेड से अगर आपने जो है यहाँ पे वह आपके पास अगर है तो और अच्छी बात है, जो है आपको प्रेफरेंस मिलने वाला है। उसका जो यहाँ पे दोस्तों डिजायरेबल में एक साल का जो है Experience भी मांगा गया, अगर आपके पास है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, नहीं है फिर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसका जो यहाँ पे Washerman की बात करें तो दोस्तों अनरिजर्व के लिए एक पोस्ट है जिसमें अठारह से पच्चीस वर्ष तक कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे सैलरी की जो है सेम है। एजुकेशन qualification जो है आपकी वह मैट्रिक पास मांगी गई है। Must be allow on washer जो Military एंड सिविल जो है क्लॉथ्स, यानी कि आप ऐसा समझिए कि आपके पास जो है वह Military या जो है सिविल सेक्टर में आपने अगर जो है वह धोबी का अगर काम आपको आता है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ट्रेड से आपका होना आवश्यक है, ठीक है। और यहाँ पे जो है एक साल का यहाँ पे जो है वो Experience भी मांगा गया है और होगा तो और अच्छी बात है यहाँ पे। उसके बाद बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है दोस्तों, तो थर्टी जो है यहाँ पे वह फोर्टी फाइव डेज़ के अंदर जो ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ के अंदर जो ये नोटिस आई है उसकी जो है वह फोर्टी फाइव डेज़ तक आप इस वैकेंसी को लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे और भी डिटेल में कहा गया है कि जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे सारा कुछ देने के अपने बाद जो है यहाँ पे वह सभी कुछ जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट पे रहे जिस भी qualification के हिसाब से अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे जो है मांगा गया है कि जो है self-addressed करके जो है ठीक है, इन्वेलप में आपको जो है वह फिक्स करना है और भेजना है और पाँच रुपये का उस पर जो है स्टाम्प लगना आवश्यक है ईच, यानी कि दो जो है यहाँ पे लिफाफ जो है भेजना है जिस पे आपका जो है वह सेल्फ एड्रेस, जो भी आपका एड्रेस होगा पता, वो आपको लिखना है। उस पर पाँच पाँच रुपये का जो है वह टिकट आपको लगा के साथ में भेजना है सभी कुछ, ठीक है। वो कहा गया एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपको कैसे जो है प्राप्त करनी है, तो मैं वैसे इसका जो है लिंक आपको दे दूंगा Telegram Group में, तो वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। तो यहाँ ये जो है वह ए फोर साइज में जो है प्रिंट किया हुआ है, यानी कि जो है वह एग्जैक्ट बना के दिया गया है, तो इसे आप प्रिंट आउट कर सकते हैं और अपना जो है वह यहाँ पे फॉर्म वहाँ पे भर के भेज सकते हैं। सभी कुछ जो है बहुत सिंपल है, ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। और साथ में एज की कैलकुलेशन आपको जो करना है दोस्तों इसके लास्ट डेज से, तो ये जो है दोस्तों सत्रह से लेके जो है यहाँ पे तेईस जो है यहाँ पे वह एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में आई है। तो मैं वैसे डेट जो है आपको बता दूंगा वीडियो के लास्ट तक में, ठीक है। तो आप लोग देखते रहिएगा वीडियो। अब दोस्तों यहाँ पे एक नई वैकेंसी जो आई है, यहाँ पे देख लीजिए। ये जो है दोस्तों रिक्रूटमेंट नोटिस जो है वह नाइन्टी वन नाइन्टी टू की जो है पीईटी पीएल असिस्टेंट की तरफ से आई है, जो कि यहाँ पे दिया गया है झांसी में, ठीक है। वहाँ से ये वैकेंसी आई है। दो पोस्ट है Fireman की, ग्रुप सी की ये पोस्ट है। आपकी जो है यहाँ पे सैलरी देख सकते हैं, जो आपका यहाँ पे बीस हज़ार दो सौ से स्टार्ट होने वाला है। जनरल के लिए ही दो पोस्ट है, कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं सकते हैं S C S T O B C कोई भी जो भी है वो अप्लाई कर सकते हैं। आपको एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगी, तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। साथ में अगर बात करें इसकी जो है और भी सारी डिटेल के बारे में, तो हिंदी इंग्लिश दोनों में यहाँ पे जो है डिटेल में दिया गया है, तो आप यहाँ से चेकआउट वैसे कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं बता दूँ, यहाँ पे जो डिटेल में दिया गया है तो उसका जो यहाँ पे फिजिकल हैंडीकैप के लिए भी जो है यहाँ पे है वैकेंसी, तो आप लोग चेकआउट करके अपना जो है सारा कुछ कर सकते हैं। उसके बाद जो है आपका यहाँ पे एज जो मांगी गई है वो अठारह से पचास पच्चीस वर्ष तक मांगी गई है। एप्लीकेशन फ़ी जो है आपकी नहीं है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। इससे भी आपको जो है ऑफलाइन ही फॉर्म भरना है, ठीक है। उसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो यहाँ पे जो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर आपका जो है वह हाइट होना चाहिए, ठीक है। और ये जो है यहाँ पे देख सकते हैं चेस्ट आपकी इक्कीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए, फुलाने के बाद पाँच सेंटीमीटर यानी कि पचासी तक आपका जाना होगा। मिनिमम आपकी वजन जो है वह पचासी के जी होना चाहिए। ए उसका जो एंट्रेंस टेस्ट होगी वो होगी आपकी पैंसठ दशमलव पाँच के जी के जो है किसी भी चीज़ों को जो है उठा के आपको एक सौ तिरासी मीटर तक जो है वन नाइन्टी सिक्स सेकेंड में जो है आपको चल के जाना होगा। उसके बाद जो है यहाँ पे वह दो दशमलव सात मीटर जो है आपको जो है यहाँ पे विच लैंडिंग में जो है वह फील करना होगा, यानी कि लॉन्ग जंप है तो वो आपको करना होगा। और तीन मीटर तक आपको जो है रस्सी पे चढ़ना भी होगा, ये भी ध्यान रखिएगा। उसके बाद जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे इन्वेलप में अपना सेल्फ अटेस्ट करके सारे कुछ भरने के बाद चौबीस रुपया का जो है यहाँ पे वह डाक टिकट आपको फिक्स करके वहाँ पे भेजना होगा। यहाँ पे फॉरवर्ड एड्रेस किया गया है।
और सभी का जो है एड्रेस मैंने जो है वह डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। उसके बाद दोस्तों अगर बात करें इसे जो है अपना भेजना कैसे है, तो आप देख सकते हैं रिटर्न यानी कि लिखवाना है और या टाइप भी करवाना है, ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। सभी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में है, एड्रेस वगैरह तो आप पोस्ट वाइज जो है एड्रेस वहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। साथ में दोस्तों बात करें कि इसे जो है भेजना कब तक है, तो इस वैकेंसी के लिए आप जो है वह इस जब से ये नोटिफिकेशन इशू हुई है उस दिन से 21 दिन तक आप इसे जो है वह जो रिक्रूटमेंट है उसके लिए जा सकते हैं। और यहाँ पे सी एन नंबर देख सकते हैं, यानी कि एडवर्टाइजमेंट नंबर जो है यहाँ पे वो दिया गया है, एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ का नंबर, तो ये भी आपसे पूछा जाएगा तो वहाँ पे दीजिएगा। ये जो है इसकी वह देख सकते हैं, ये जो है वो ऑनलाइन जो ऑफलाइन फॉर्म भराएगी उसमें आपको ये देना होगा। तो इसे क्या करना है, जो ए फोर साइज फोटो जो पेज होगा उस पर आपको जो इसे टाइप करवाना होगा ठीक से, और वहाँ से आपको निकलवाना है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट की बात करते हैं। उसके बाद दोस्तों ये भी आप देख सकते हैं एक रिक्रूटमेंट है जो कि ये भी जो है वह आर्मी रिक्रूटमेंट की तरफ से आई है, ठीक है, आर्मी की तरफ से, जो कि नागपुर की तरफ से आई है, यहाँ पे दिया गया है। और एम्प्लॉयमेंट नोटिस यहाँ पे दिया गया है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये आप लोग जो ऑफलाइन फॉर्म जो अप्लाई कीजिए उसमें भी आपको जो है एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर वहाँ पे मांगी जाती है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और डेट भी मैं आपका जो है वहाँ पे बता दिया हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं जो MTS के लिए अप्लाई कर सकते हैं और MTS जो है सफाई कर्मी के लिए उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पे पोस्ट दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि आपको क्या करना है। यहाँ पे जो है मल्टीटास्किंग स्टाफ सफाई वाला के लिए जनरल कैंडिडेट का एक पोस्ट है, MTS जो मैसेंजर है उनके लिए एक पोस्ट है, दो पोस्ट दिया गया है और थोड़ा थोड़ा ही जो है पोस्ट है, लेकिन मैंने जो है आपको तीनों वैकेंसी के बारे में दे दिया है। यहाँ पे सैलरी आपकी अठारह हज़ार से लेके जो है वह छप्पन हज़ार नौ सौ तक जाएगी। अठारह वर्ष से लेके पच्चीस वर्ष तक कोई भी कैंडिडेट है जनरल अप्लाई कर सकते हैं। S C S T O B C से हैं तो आपको एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पे जनरल की है तो एस सी एस टी से जो कैंडिडेट अप्लाई करेंगे उनका नहीं होने वाला है। जो भी कैंडिडेट हैं वो जनरल में ही अप्लाई कर सकते हैं, वो चाहे एस सी एस टी के हैं या ओ बी सी के हैं, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। मैट्रिकुलेशन यहाँ पे मांगी गई है, एक्सपीरियंस वगैरह कुछ नहीं मांगी गई है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा आप सभी। उसके बाद ये वैकेंसी जो है आपको जो है वो ऑफलाइन फॉर्म भरना होगा। इसका जो है पीडीएफ का लिंक मैंने टेलीग्राम जो है वह ग्रुप में दे दिया, वहाँ से आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। इसे भी आपको क्या करना है कि सभी कुछ को जो है आप ए फोर साइज जो आपका यहाँ पे होगा, ठीक है, उस पर आपको टाइप करवाना है और सारा कुछ आपको भरना है। सबसे पहले देखिए एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर जो लिखा गया है तो उसमें क्या करना है कि जो जिस दिन का जो है ये एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर आया है उसमें क्या करना है, इसे आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि भर देना है। एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर ये है तो ये जो आपको भर देना उसमें ये चीज़ ध्यान रखिएगा, जिसमें भी आए तो उसके जो ऊपर नीचे में कहीं ना कहीं लिखा रहेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है अपना फ़ोटो डालना है, ये सभी जो है डिटेल में इससे भर देना है, ठीक है।
उसके बाद अब बात आती है जो एक एक्स्ट्रा इसमें जो इन्वेलप आपको देना है, जो कि आपको इसे भेज देना है 10 मई 2021 से पहले। और जो एक्स्ट्रा इन्वेलप दीजिएगा आपका जो है वहाँ पे सेल्फ अटैच होना चाहिए एड्रेस पूरा, और आप जो है वहाँ पे दस रुपये का जो है वह जो भी आपका होगा स्टाम्प, ठीक है, वो आपको लगवाना है। अब बात आती है आप लोग इसे जो है वह भेजेंगे कैसे, किस माध्यम से, तो ऑफलाइन मोड से पोस्ट ऑफिस के द्वारा भेजना है। आप चाहिए रजिस्टर्ड ऑफिस जो है रजिस्टर्ड करके भेजे इस पोस्ट को, या आप जो है यहाँ पे वह नॉर्मल डाक से भेजे, या जैसे भी आपको भेजना है स्पीड पोस्ट भी कर सकते हैं। तो ये जानकारी मैंने आपको दे दी है, सिंगल वीडियो में तीन तीन वैकेंसी को मैंने कवर किया है। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और, और भी कोई इन्फॉर्मेशन वैकेंसी के बारे में चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। और ये सभी का जो है वह फॉर्मेट डाउनलोड करने के लिए Telegram Group आप लोग Join कर लीजिए। दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।